Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे सिंपल सी खिचड़ी जो कि प्रेशर कुकर में हम बनाएंगे। बहुत जल्द, कम समय में, कम इंग्रेडिएंट में झटपट बन जाता है। आजकल बच्चे पढ़ाई के लिए बाहर रहते हैं, खाना बना के खाते हैं। ये recipe देखने के बाद वो भी आराम से ये बना के खा पाएंगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं आज की recipe. सबसे पहले मैं ले गई हूँ चावल। आप टुकड़े वाले चावल भी ले सकते हैं। मैं ये बासमती चावल ली हूँ। बासमती चावल से इसका जो खुशबू है बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। दो बाउल चावल मैं ले गई हूँ। आप किसी भी बर्तन में हो या कप में हो, मेजर करके लेंगे तो जाके खिचड़ी अच्छा बनेगा प्रेशर कुकर में बनाने से। अगर मेजरमेंट ठीक नहीं रहता है तो अच्छे से नहीं बन पाता है खिचड़ी। देखिए मैं अच्छे से धो के साफ कर ली हूँ। इसे पानी दे के रख दी हूँ साइड पे। अभी हम लेंगे मूंग दाल। देखिए ये जो दो टुकड़े वाले होते हैं वही है। आप छिलके वाले मूंग भी ले सकते हैं। इसे हम एक कढ़ाई में भून लेंगे, इसका कलर चेंज होने तक। भूनने से इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है और अच्छे से पक भी जाता है और गलता भी नहीं है। इसीलिए इसे थोड़ा भून के लेने से अच्छा होता है। देखिए इसका कलर पूरा चेंज हो गया है। इतना ही हमको करना है, जलाना नहीं है। जो चावल हम रखे थे साइड पे उसके ऊपर डाल देंगे, मूंग को रख देंगे साइड पे। अभी गैस में मैं प्रेशर चढ़ाई हूँ। प्रेशर गर्म होने के बाद उसमें मैं डाल दी हूँ घी। ये देसी घी है। एक चम्मच घी डाली हूँ। आप इससे ज़्यादा भी डाल सकते हैं, लेकिन कम नहीं डालना चाहिए। अभी जो सूखे खड़े मसाले होते हैं वो मैं इसके साथ घी गर्म होने के बाद डाल दूँगी ऊपर। घी अच्छा गर्म होने के बाद उसमें जीरा मैं डाल दी हूँ एक चम्मच। उसे चटकने के लिए छोड़ देंगे। वो चटक जाने के बाद उसके ऊपर हम सारे ड्राई मसाला जो खड़े मसाले हैं सारा डाल देंगे। उसके बाद तुरंत ही हम उसमें पान, पानी डाल देंगे।
हमारा दाल चावल मिला के तीन बाउल है, इसके हिसाब से मैं पानी डाली हूँ इसमें छः बाउल। अब अगर सूखा चाहते हैं तो पाँच बाउल डालें, अगर चाहते हैं कि थोड़ा वो गीला गीला रहे तो आप छः बाउल उसमें डाल सकते हैं। अभी शुगर डालेंगे आधा से थोड़ा ज़्यादा, जो बाउल में हम चावल लिए थे उसी बाउल में। नमक डाल देंगे अपने स्वाद के हिसाब से। सारा अच्छे से खोलने के बाद हम दाल और चावल को अच्छे से और एक बार धो के पानी के ऊपर डाल देंगे। लिड को कर देंगे बंद। अभी सीटी आने का वेट करेंगे। ये हाई फ्लेम में ही हम करेंगे। हाई फ्लेम में ही तीन सीटी आने के बाद हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और वहीं पे ही रहने देंगे। ये ठंडा होने के बाद अपने आप जब तक खुलेगा तब तक। दस मिनट के बाद मैं ढक्कन खोल के देख रही हूँ। देखिए कितना अच्छा बना है हमारा खिचड़ी, एकदम से खिले खिले बने हैं। और ऐसा नहीं है कि ये ज़्यादा टाइट लग रहा है, ये बहुत अच्छे से पक भी गया है और खिले खिले भी हैं। देखिए आपको मैं दिखा रही हूँ, देखिए कैसे ये दबाने से आराम से दब जा रहा है। अब सर्व करने के लिए मैं प्लेट में निकाली हूँ दही। ये मेरा होममेड दही है। ऐसे तो खिचड़ी के साथ ज़्यादा कुछ चीज़ों की ज़रूरत नहीं होता है, लेकिन मेरे घर में सबको बहुत पसंद है, इसीलिए मैं दही निकाली हूँ। और आपके पास जो भी सब्जी है आप बनाइए, या अपने हिसाब से अचार के भी साथ ये खाने से बहुत अच्छा लगता है। अगर आपको मेरी recipe पसंद आ रहे हैं तो ज़रूर मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड subscribe करिएगा। बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि मेरे अगले recipe का नोटिफिकेशन आपके पास पहले आए। देखिए खिचड़ी हमारा कितना अच्छा बना है, एकदम से खिले खिले। अगर हम प्रेशर कुकर में बना रहे हैं तो मेजरमेंट का खास ध्यान रखना पड़ता है। अगर हम ले रहे हैं एक बाउल राइस तो उसमें दो बाउल पानी की ज़रूरत है, और दाल के लिए भी हम एक बाउल दाल में दो बाउल पानी का यूज करेंगे। अगर हम भगोने में बिठा रहे हैं तो एक बाउल राइस में तीन बाउल पानी का हम यूज करेंगे। उसी हिसाब से दाल का भी आप करिएगा।
और इसमें सीटी लगता है और भगोने में बिठाने से हम दस मिनट के बाद उसे चेक करके देख के पहचान पाते हैं। मिलती हूँ मैं आपसे एक नए recipe के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।